कुछ बड़े हैं ना, बस नाम के ही बड़े होते हैं, इन बड़ों को जगाना है लोगों का मानना है कि फिल्म डंकी भी पठान और जवान के साथ साथ एक हजार करोड का कारोबार करी लेंगी। लेकिन दोस्तों आपको बताती कि इन सभी के बीच अब बॉलिवुड एक्टर रिती क्रोसन का यी बड़ा बैन सामने आया। निटी परने बैन में का फिल्म सालारो डंकी का इस वक काफे जटा क्रेश देखने को मिल रहा है। अब फिल्म में रिलीज होने में एक महीना बाकि है लेकिन इन दोनों ही फिल्मों को लेकर लोगों में बजबना हुआ है। लेकिन इस बात में कोई भी सक नहीं कि फिल्म सालार और डंकी में डंकी जादे कमाई करीगी क्योंकि सारुखान ने इस साल की सुरुवात में पठान से एक हजार करोड कमाई जबकि जवान से भी एक हजार करोड के पार कमाई कर लिये तो इस बात को भूलने की भी जरूवत नहीं की फिल्म डंकी भी एक हजार करोड के पार करेगी क्योंकि बॉलिवूड के किंखान यानि के सारुखान ये एक मातर ऐसे बॉलिवूड इस्टार बचे हैं अब जिनकी फिल्में नाकी भारत में बलकि विदे सुमें भी चलती हैं और एक बड़ी तादात में फिल्म अपनी कमाई करती है जबकि सालार का कोई भी मुकाबला नहीं है डंकी के आगे सालार के मेकर्स को इस बात का दियान रखना चाहिए कि सारुखान के सितारे इन दिनों बुलंदियों पर है सारुखान को हराना मुमकिन ही नहीं, नामुमकिन है तो दोस्तो इस तरह से सालार और डंकी पर अपने विचार व्यतीत करते हुए रीटी करौसण में भी लिए बड़ा बैन जारी किया